नई Tata nano 2022 ईवी भारत में लॉन्च होने जा रही है। जैसा कि हम जानते हैं कि Tata मोटर्स कंपनी की Tata nano भारत की सबसे सस्ती कार है, लेकिन Tata nano भारतीय बाजार में विफल रही। उसके बाद भी Tata मोटर फिर से नई Tata nano ev 2022 लॉन्च करने जा रही है। तो आज हम Tata nano ईवी के बारे में जानेंगे, जैसे नई Tata nano ev 2022 की कीमत क्या है, नए Tata nano ईवी आदि में क्या दिखाया जाएगा। असल में इन दिनों सोशल मीडिया पर एक तस्वीर जमकर वायरल हो रही है, जिसमें रतन Tata, Tata मोटर्स के पूर्व चेयरमैन Tata nano के नए और अपडेटेड वर्जन के साथ नजर आ रहे हैं। कहा जा रहा है कि यह Tata nano का नया इलेक्ट्रिक मॉडल है, जिसे जल्द ही भारत में इलेक्ट्रिक वाहन बाजार में उतारा जा सकता है। माना जा रहा है कि कंपनी इसकी कीमत पहले की तरह कम रखेगी ताकि लोगों के लिए इलेक्ट्रिक कार खरीदना किफायती हो। हालांकि इसकी आधिकारिक कीमत अभी नहीं बताई गई है, फिर भी अनुमान लगाया जा रहा है कि भारत में इसकी कीमत चार से छह लाख के बीच हो सकती है। अभी तक कंपनी का लक्ष्य 2025 तक 10 Tata nano लॉन्च करने का है। ऐसे में अनुमान है कि 2025 तक Tata nano को भारतीय बाजार में लॉन्च किया जा सकता है। हालांकि बाजार में इलेक्ट्रिक वाहनों की बढ़ती मांग को देखते हुए कंपनी इसे पहले भी तैयार करने की कोशिश कर सकती है, लेकिन अभी तक कयास लगाए जा रहे हैं कि कंपनी इसे 2025 तक बाजार में ला सकती है। रेंज 160 किलोमीटर प्रति सिंगल चार्ज। गति कंपनी का दावा है कि नई नैनो को शून्य से 60 किलोमीटर प्रति घंटा की गति तक जाने में 10 सेकंड का समय लगता है और इस नैनो की उच्चतम गति 110 किलोमीटर प्रति घंटा है। बैटरी इस नए नैनो इव में लिथियम आयन बैटरी का इस्तेमाल किया गया है। इस कार के features की बात करें तो Tata nano एव 200 किलोमीटर की अरे रेंज देती है। एसी के साथ यह 140 किलोमीटर की रेंज देती है। Tata nano ईवी 10 सेकंड से भी कम समय में शून्य से 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पकड़ने में सक्षम है। बताया जा रहा है कि Tata nano EV car चार सीटर कार होगी। कार बहत्तर वोल्ट की लिथियम आयन बैटरी पैक करेगी, जो सैंतीस दशमलव चार आठ बी एच पी की पावर जनरेट करेगी। Tata nano इलेक्ट्रिक का वजन करीब 800 किलो होगा।